Welcome to exam orbit. तो आज है 21 अप्रैल और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखेंगे। सबसे पहले 20 अप्रैल के करंट अफेयर का रिवीजन करिए। पहला क्वेश्चन, गार्टनर के डिजिटल वर्क प्लेस सर्वे 2019 के अनुसार विश्व का सबसे डिजिटल रूप से कुशल देश कौन सा है? भारत। दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड किंगडम और तीसरे स्थान पर है अमेरिका। स्विट्जरलैंड ने किस पहाड़ पर हाल ही में 1000 मीटर से भी बड़े आकार में तिरंगा प्रदर्शित किया? माउंट मैटरहॉर्न। ये स्विट्जरलैंड और इटली के बीच में स्थित है। सबसे तेज 50 मिलियन डाउनलोड होने वाला पहला ऐप कौन बना है? आरोग्य सेतु, जो कि हाल ही में भारत सरकार ने लॉन्च किया है। हाल ही में launch shuttling to the top the story of PV Sindhu पुस्तक के लेखक कौन है? वी कृष्णा स्वामी। अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ की नवीनतम सीनियर पुरुष टेबल टेनिस रैंकिंग में कौन पहले स्थान पर है? इसमें पहले स्थान पर हैं फान झेन डोंग, ये चीन के टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। इसी लिस्ट में भारत के अंचता शरद कमल इकतीसवें स्थान पर, जी साथियान बत्तीसवें स्थान पर हैं। आईटीटीएफ की नवीनतम सीनियर महिला टेबल टेनिस रैंकिंग में कौन पहले स्थान पर है? चेन मेंग इसमें पहले स्थान पर हैं महिला रैंकिंग में, ये चीन की हैं। वहीं भारत की मनिका बत्रा तिरसठवें स्थान पर, सुतीर्था मुखर्जी पंचानवेवें स्थान पर हैं। नासा के खगोलविदों ने रहने योग्य पृथ्वी के आकार का केपलर 1649c ग्रह की खोज की है। ये पृथ्वी से कितना प्रकाश वर्ष दूर है? 300 प्रकाश वर्ष दूर है। ठीक है, इस ग्रह का नाम ध्यान में रखिए, Kepler 1649c। SBI eco rap के अनुसार covid 19 के कारण वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रहेगी? 1.1%। किस राज्य ने लॉकडाउन के दौरान लोगों को फलों और सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए सी घाट लॉन्च किया है? ये एक वेबसाइट है छत्तीसगढ़ ने। किस राज्य ने ई लर्निंग परियोजना स्माइल लॉन्च किया है? राजस्थान ने। यहाँ पे स्माइल का फुल फॉर्म होगा social media interface for learning engagement. अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में प्रीवियस मंथ से भी टॉप टेन करंट अफेयर का टेस्ट लगाऊंगा, तो आप लोग टेस्ट को जरूर सोल्व करना। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, लॉकडाउन के कारण किस राज्य में आयोजित होने वाले वार्षिक महोत्सव त्रिशूर पूरम उत्सव को रद्द कर दिया गया है? तो इस उत्सव का आयोजन किया जाता है हर वर्ष केरल में। हाल ही में इसे रद्द कर दिया गया है लॉकडाउन को देखते हुए। तीन मई तक पूरे भारत में लॉकडाउन है और इस उत्सव का आयोजन किया जाना था दो मई को। तो इस तरह से इस उत्सव को पहली बार किसी कारणवश रद्द किया गया है। इस उत्सव में हाथियों की झांकियां निकाली जाती हैं। ठीक है, इस उत्सव का थोड़ा सा हिस्ट्री जान लीजिए। 18वीं शताब्दी में राजा राम वर्मा, जो कि केरल के कोची के महाराजा थे उस टाइम, उन्होंने इस उत्सव की शुरुआत की थी। किसने? राजा राम वर्मा ने 18वीं शताब्दी में। यहाँ पे ध्यान में रखिए, राजा राम वर्मा को ही शक्थान थम्पुरन के नाम से भी जाना जाता है। केरल के बारे में जानिए तो यह है केरल। इसकी सीमा भारत के दो राज्यों को छूती है, तमिलनाडु और कर्नाटक। लक्षद्वीप जो है केंद्र शासित प्रदेश, ये केरल हाईकोर्ट के न्यायिक क्षेत्र में ही आता है। लक्षद्वीप की कैपिटल है कवाराती। केरल का गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। क्षेत्रफल के हिसाब से 22वें नंबर पे, जनसंख्या के हिसाब से 14वें नंबर पे। साक्षरता दर है भारत में सबसे अधिक लिटरेसी रेट केरल की है चौरानवे प्रतिशत, और सेक्स रेशियो भी सबसे अधिक केरल का ही है एक हजार चौरासी, यानी एक हजार पुरुषों पर एक हजार चौरासी महिलाएं हैं। कैपिटल तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान। लोकसभा सीट 20, राज्यसभा सीट 9, विधानसभा सीट 140, जिलों की संख्या 14 है। एस मणिकुमार केरल हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। राजकीय पशु हाथी, राजकीय पक्षी धनेश, इसे ग्रेट हॉर्नबिल भी कहा जाता है। राजकीय वृक्ष नारियल, राजकीय फूल अमलतास, राजकीय फल कटहल, राजकीय मछली ग्रीन क्रोमाइड। कथकली तथा मोहिनी अट्टम यहाँ का शास्त्रीय नृत्य है। Anamudi Shola national park, Eravikulam national park, Periyar national park, Silent Valley national park तथा पंबादुम नेशनल पार्क सभी केरल में हैं। यहाँ से बार बार पूछे जाते हैं नेशनल पार्क, ध्यान में रखिए। मल्ला पेरियार बांध, इदुकी बांध पेरियार नदी पर है तथा बानासुरा सागर बांध काबिनी नदी पर है। वैश्विक rating agency Standard and Poor's ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की विकास दर के अनुमान को साढ़े तीन प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया है? तो साढ़े तीन प्रतिशत से घटाकर कर दिया है एक दशमलव आठ प्रतिशत। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ठीक है, फिच रेटिंग्स ने भी अपना अनुमान लगाया है। फिच रेटिंग्स के अनुसार भी एक दशमलव आठ प्रतिशत रहेगी वर्तमान वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट। ठीक है, बहुत सारी संस्थाओं ने अपना अनुमान घटाया है, जैसे कि एसबीआई इको रैप ने अभी मैंने बताया एक दशमलव एक प्रतिशत उसके अनुसार, आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार एक दशमलव नौ प्रतिशत, वहीं गोल्डमैन सैक्स के अनुसार एक दशमलव छह प्रतिशत, वहीं वर्ल्ड बैंक के अनुसार एक दशमलव पांच प्रतिशत से लेकर दो दशमलव आठ प्रतिशत तक भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट रह सकती है वर्तमान वित्त वर्ष में। नेक्स्ट, किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने जल में उपस्थित भारी धातु आयन यानी हेवी मेटल आयंस की पहचान के लिए एक कॉम्पैक्ट सॉलिड स्टेट सेंसर विकसित किया है?
नैनो एवं मृदु पदार्थ विज्ञान केंद्र के शोधकर्ताओं ने। ठीक है, इस सेंसर के माध्यम से बहुत ही आसानी से जल में उपस्थित भारी धातु आयनों की पहचान की जा सकती है। इसका विकास किया है नैनो एवं मृदु पदार्थ विज्ञान केंद्र यानी centre for nano and soft matter sciences ने। यह संस्थान बेंगलुरु में है, ध्यान में रखिए। ठीक है, जिसका गठन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। किस राज्य की सरकार ने पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधन करके राज्य निर्वाचन आयुक्त के कार्यकाल को पांच वर्ष से घटाकर तीन वर्ष कर दिया है? तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने हाल ही में पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधन किया है। उसके तहत राज्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल होता है पांच वर्षों का, इसे घटाकर तीन वर्ष कर दिया है। इसको लेकर आंध्र प्रदेश में अभी काफी विवाद भी चल रहा है। ठीक है, इस अधिनियम में संशोधन करने के लिए आंध्र प्रदेश की सरकार ने एक अध्यादेश जारी किया है। उस अध्यादेश में यह भी कहा गया है कि जो राज्य का निर्वाचन आयुक्त होता है उसको उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के आधार एवं प्रक्रिया के अलावा किसी अन्य आधार से नहीं हटाया जा सकता। ठीक है, और आंध्र प्रदेश की सरकार ने हाल ही में वहां के राज्य निर्वाचन आयुक्त थे एन रमेश कुमार, उन्हें बर्खास्त कर दिया है। उनकी नियुक्ति 2016 में की गई थी। और आंध्र प्रदेश के नए राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन बनाए गए हैं, नीचे लिखा हूं देख लीजिए, वी कनगराज। आंध्र प्रदेश का राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। यहां पे हम लोग राज्य निर्वाचन आयोग का बात कर रहे हैं तो इससे रिलेटेड बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। ठीक है, तो संविधान से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि राज्य निर्वाचन आयोग का गठन तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत किया गया था। ठीक है, और राज्य निर्वाचन आयोग का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 243 के और अनुच्छेद 243 जेड और ए में इसका उल्लेख किया गया है। ठीक है, अब हम आंध्र प्रदेश के बारे में फटाफट जान लेते हैं। तो ये रहा आंध्र प्रदेश, इसकी सीमा भारत के पांच राज्यों को छूती है, ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। गठन हुआ था एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। भाषा के आधार पर गठित होने वाला यह भारत का प्रथम राज्य है। क्षेत्रफल के हिसाब से आठवें नंबर पे, जनसंख्या के हिसाब से दसवें नंबर पे है। साक्षरता दर है सड़सठ दशमलव जीरो दो प्रतिशत, लिंगानुपात नौ सौ तिरानवे। मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन। लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट कुल एक सौ छिहत्तर है। एक सीट पर राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। विधान परिषद सीट की संख्या अंठावन है, जिलों की संख्या तेरह। जे के माहेश्वरी यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के।
राजकीय पशु काला हिरन, राजकीय पक्षी रामा चिलुका, राजकीय वृक्ष नीम, राजकीय फूल चमेली। कुचिपुड़ी यहाँ का शास्त्रीय नृत्य है। वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क तथा पापीकोंडा नेशनल पार्क आंध्र प्रदेश में है। श्रीशैलम बांध, बसवा सागर बांध, ये दोनों डैम कृष्णा नदी पर हैं। निम्न में से किसने दूर दराज के क्षेत्रों से covid 19 रोगियों की सुरक्षित निकासी के लिए एयर इवैक्यूएशन पॉड तैयार किया है? तो भारतीय नौसेना का नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड कोची ने एयर इवैक्यूएशन पॉड तैयार किया है ताकि दूर दराज क्षेत्रों से covid 19 रोगियों को सुरक्षित निकाला जा सके। ये जो पॉड है इसे एल्यूमिनियम, नाइट्राइल रबर और फोरेक्स से बनाया गया है। इसका वजन लगभग 32 किलोग्राम है और इस तरह का एक पॉड तैयार करने में पचास हजार रुपए का लागत आ रहा है। ठीक है, तो इस पॉड को किसने तैयार किया है? भारतीय नौसेना के नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड कोची ने। ठीक है, अच्छा, भारतीय नौसेना प्रमुख कौन है? करमबीर सिंह। भारतीय वायुसेना प्रमुख है वर्तमान में राकेश सिंह भदौरिया और भारतीय सेना प्रमुख है एम एम नरवाने यानी मनोज मुकुंद नरवाने। निम्न में से किस दिन विश्व लीवर दिवस मनाया जाता है? 19 अप्रैल को हर वर्ष विश्व यकृत दिवस यानी वर्ल्ड लीवर डे मनाया जाता है। लीवर से संबंधित बीमारियों के बारे में लोगों के बीच जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से हर वर्ष 19 अप्रैल को विश्व लीवर दिवस मनाया जाता है। इसको लेकर WHO ने एक रिपोर्ट जारी किया है। उस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में होने वाली मौतों का दसवां सबसे बड़ा कारण जो है लीवर की बीमारी है। अब यहाँ पे बात चल गया है लीवर का। यहाँ से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जैसे कि हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी रोग का संबंध शरीर के किस पार्ट से है? लीवर से है। ठीक है, शराब, ड्रग्स, दूषित भोजन या पानी पीने से लीवर से संबंधित रोग होता है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? लीवर है यानी यकृत। और मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? थायराइड ग्रंथि, जो कि गले में स्थित होता है। वहीं मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? पीयूष ग्रंथि, जो कि दिमाग में होता है। किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने रोग के कारणों का तेजी से पता लगाने के लिए बग स्निफर नामक एक सेंसर विकसित किया है? तो इस सेंसर का विकास किया है अघरकर अनुसंधान संस्थान पुणे के शोधकर्ताओं ने। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ये एक बायोसेंसर है जो रोग के कारणों का पता लगाने के लिए सिंथेटिक पेप्टाइड्स, चुंबकीय नैनोपार्टिकल्स के साथ साथ क्वांटम डॉट्स का इस्तेमाल करता है। तो इस सेंसर का क्या नाम है? Bug sniffer. ये एक पोर्टेबल डिवाइस है जिसे कहीं भी लेकर जाया जा सकता है। ठीक है, तो इस सेंसर का विकास किसने किया है? अघरकर अनुसंधान संस्थान के शोधकर्ताओं ने। ठीक है, ऑप्शन में और भी संस्थान है, ये सभी कहां पर है ध्यान में रखिए। राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में है।
केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने हाल ही में भारत की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की राष्ट्रीय सूची जारी की है। इस सूची को कितने क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है? तो पांच क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है। वो पांच क्षेत्र कौन कौन से हैं वो जानिए। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के वाहक के तौर पर भाषा सहित मौखिक परंपराएं और अभिव्यक्तियां, दूसरा प्रदर्शन कलाएं, तीसरा सामाजिक प्रथाएं, रीति रिवाज और उत्सव घटनाक्रम, चौथा प्रकृति और विश्व से संबंधित ज्ञान तथा प्रथाएं, पांचवा है पारंपरिक शिल्पकारिता। तो इस सूची को पांच क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, आपको बता दें कि इस सूची को विजन 2024 के तहत जारी किया गया है। विजन 2024 क्या है? इस विजन का लक्ष्य 2024 तक विविध राज्यों की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत परंपराओं के बारे में जागरूकता फैलाना और उनका संरक्षण करना है। ठीक है, केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्रालय में राज्य मंत्री कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल। उनके पास स्वतंत्र प्रभार है। हाल ही में किस देश के प्रसिद्ध एनिमेटर और फिल्म निर्देशक जीन डेइच का निधन हो गया? ये अमेरिका के थे, एनिमेटर और फिल्म निर्देशक थे। हाल ही में इनका पंचानवे साल की उम्र में निधन हो गया। इनकी फिल्म एक आई थी 1960 में जिसका नाम था मुनरो। तो मुनरो फिल्म के लिए इन्हें सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड लघु फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, ऑस्कर पुरस्कार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? अकादमी पुरस्कार, ध्यान में रखना। एनिमेशन में इनके आजीवन योगदान के लिए 2004 में विंसर मैकके पुरस्कार भी दिया गया था। अमेरिका की बात करें तो इसकी कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष दोनों का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, जो कि 45वें राष्ट्रपति हैं अमेरिका के। संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर। नेक्स्ट, किस संस्थान ने वार्ड बॉट नामक एक रोबोट डिजाइन किया है? तो इस रोबोट को डिजाइन किया है आईआईटी रोपड़ के शोधकर्ताओं ने। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इस रोबोट का नाम है वार्ड बॉट। ठीक है, आपको बता दें कि ये एक ऐसा रोबोट है जो कि कंट्रोल रूम से संचालित किया जाएगा। बिना स्वास्थ्य कर्मियों के covid 19 के रोगियों तक भोजन, पानी, दवा तथा अन्य सामग्रियां पहुंचाई जाएंगी। हालांकि ये रोबोट अभी बना नहीं है, इसका सिर्फ अभी डिजाइन किया गया है और इसका डिजाइन किया है आईआईटी रोपड़ के शोधकर्ताओं ने। ये संस्थान कहां पर है? पंजाब में। क्रिकेट साउथ अफ्रीका के अस्थायी निदेशक कौन बने हैं? तो क्रिकेट साउथ अफ्रीका के अस्थायी निदेशक बने हैं ग्रीम स्मिथ, जो कि साउथ अफ्रीका के पूर्व क्रिकेटर हैं। ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगले दो साल के लिए इन्हें अस्थायी निदेशक बनाया गया है।
साउथ अफ्रीका क्रिकेट टीम के कोच हैं वर्तमान में मार्क बाउचर और कप्तान हैं टी ट्वेंटी और ओडीआई कप्तान हैं Quinton de Kock. Sourav Ganguly वर्तमान में बीसीसीआई के चेयरमैन हैं। साउथ अफ्रीका की बात करें तो ये अफ्रीकन कंट्री है, इसकी कैपिटल है प्रिटोरिया जो कि एग्जीक्यूटिव कैपिटल है। तीन कैपिटल है इसकी, ब्लूमफोंटेन जुडिशियल कैपिटल है, केप टाउन लेजिस्लेटिव कैपिटल है। यहाँ के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं सिरिल रामाफोसा, संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है साउथ अफ्रीकन रैंड। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का टेस्ट लगा रहा हूं, जितना भी स्कोर आएगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना और लास्ट में दो क्विज भी करूंगा, उसका भी आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं पहला question, most stable mind in world का खिताब जीतने वाली राजयोगिनी दादी जानकी का हाल ही में निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? ऑप्शन देखिए, दो सेकंड का टाइम दूंगा हर क्वेश्चन के लिए। वीडियो पॉज करिए, आंसर टिक करिए, उसके बाद मेरा आंसर सुनिए। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी अध्यात्म। नेक्स्ट, आरबीआई ने रेपो रेट पांच दशमलव एक पांच प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया है? ऑप्शन देखिए, चार दशमलव चार शून्य प्रतिशत, ठीक है। वहीं रिवर्स रेपो रेट है तीन दशमलव सात पांच प्रतिशत। पद्म विभूषण से सम्मानित किस प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार का हाल ही में चौरानवे साल की उम्र में निधन हो गया? बताइए। इनका नाम है सतीश गुजराल, हाल ही में इनका निधन हो गया है। क्या थे ये? भारत के बहुत ही प्रसिद्ध चित्रकार थे। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थिति में सुधार के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? बताइए। तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थिति में सुधार के लिए तेरह सौ चालीस करोड़ रुपए आवंटित किया है केंद्र सरकार ने। जी ट्वेंटी वर्चुअल सम्मेलन में सदस्य देशों ने कोरोना की वजह से आई चुनौतियों से लड़ने के लिए कितना डॉलर निवेश करने का फैसला किया है? बताइए। फाइव ट्रिलियन डॉलर यानी पांच लाख करोड़ डॉलर। जी ट्वेंटी वर्चुअल सम्मेलन का आयोजन किया गया था दो हज़ार बीस में, अध्यक्षता किया सऊदी अरब ने। किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने सबसे गरीब देशों में कोरोना वायरस महामारी से लड़ने के लिए दो बिलियन डॉलर की वैश्विक मानवीय प्रतिक्रिया योजना शुरू की है? किस संस्था ने? संयुक्त राष्ट्र ने। नेक्स्ट, निम्न में से किस संस्था ने कोविड 19 से निपटने के लिए सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के लिए कोविड 19 पुनर्वास और राहत कोष की स्थापना की है? किस संस्था ने?
भारतीय उद्योग परिसंघ ने। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। हाल ही में किस देश ने अत्यधिक उन्नत हाई फ्रीक्वेंसी उपग्रह यानी A E H F six launch किया है? किस देश ने? अमेरिका ने। नेक्स्ट, निम्न में से किस भारतीय संस्थान ने covid 19 की जांच के लिए प्रोब फ्री डिटेक्शन ऐसे नामक तकनीक विकसित किया है? बताइए। आईआईटी दिल्ली ने। नेक्स्ट, भारत का पहला covid 19 सेंटर कहां स्थापित किया गया है? तो भारत का पहला covid 19 सेंटर कहां स्थापित किया गया है? मुंबई में, सेवन हिल्स अस्पताल में। तो जितना भी स्कोर आए नीचे कमेंट करके बताइए। पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, मलेरिया के लिए उत्तरदायित्व प्लाज्मोडियम क्या है? तो प्लाज्मोडियम एक प्रोटोजोआ है, सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, एनीमिया रोग किस तत्व की कमी के कारण होता है? इसका भी आंसर लगभग सारे लोगों ने सही दिया था, लोहा यानी आयरन। अच्छा, ऑप्शन में जितने भी नाम हैं इन्हें किससे सूचित किया जाता है वो जानिए। लोहा को Fe से सूचित किया जाता है, सोना को AU से सूचित किया जाता है और चांदी को Ag से सूचित किया जाता है और मैग्नीशियम को Mg से सूचित किया जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन ए। अब चलिए आज का पहला क्विज है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन सा है? दूसरा क्वेश्चन है, सबसे सरल कार्बनिक यौगिक कौन सा है?